नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज हम deled 4th सेमेस्टर गणित की तैयारी के क्रम में एक महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों यहाँ पर बहुत से ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनकी अभी पूरी तैयारी नहीं हुई होगी। साफ-साफ लिखा है यहाँ पर, पेपर बहुत नज़दीक है और तैयारी पूरी नहीं हुई, कौन-कौन से चैप्टर पढ़ लिए जाएं जो हम आसानी से पास हो जाएं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं आपके deled 4th सेमेस्टर गणित में जो बहुत ज़्यादा नंबर में पूछे जाते हैं, तो इसलिए हम उन विशेष टॉपिक को अगर पढ़ लें तो एटलीस्ट हम पास तो हो ही जाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको क्लियर बताएंगे कि वो कौन-कौन से चैप्टर हैं जिन्हें आप पढ़ लें और आप आसानी से पास हो सकते हैं। देखो, मैं ये कोई हवा हवाई बातें नहीं, पिछले प्रश्न पत्रों के जो आंकड़े हैं उनका इस्तेमाल करते हुए मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि कौन-कौन से चैप्टर आपके deled 4th सेमेस्टर गणित में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपके अभी पूरी तैयारी नहीं हुई है और आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आप इन मेन मेन टॉपिक को पढ़कर भी आसानी से पास हो सकते हैं। देखिए, जिसकी तैयारी अच्छी है उसके लिए तो कोई बात नहीं, वो तो पास हो ही जाना है, उसके तो अच्छे से अच्छे नंबर आने हैं। लेकिन जिसकी तैयारी पूरी नहीं है उन लोगों के लिए यह वीडियो है। कुछ विशेष टॉपिक हैं, कैसे हमने इस वीडियो में deled 4th सेमेस्टर के गणित का जो पूरा सिलेबस है उसका अंक विभाजन किया है चैप्टर वाइज। दोस्तों आपको ये भी बताना चाहता हूं, अगर आपने डीएलएड गणित का फुल कोर्स का वीडियो, मैराथन वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उस वीडियो को जरूर देख लीजिए, क्योंकि ढाई घंटे में मैंने पूरे कोर्स को एक ही वीडियो में लाने का प्रयास किया है। और उस वीडियो में पिछले वर्षों में जो प्रश्न पत्र आए हैं उनके प्रश्नों को भी समाहित किया है, ताकि आपको ये भी पैटर्न मिलता रहे कि आखिर आपकी परीक्षा में प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, deled 4th सेमेस्टर गणित अंक विभाजन चैप्टर वाइज। यहां पर हम सभी चैप्टर्स को लिखेंगे और उसमें यह देखेंगे किस वर्ष कितने नंबर का उस टॉपिक से पूछा गया है। इससे क्या होगा, हमें एक मोटा-मोटा अंदाजा मिल जाएगा कि किस चैप्टर से सबसे ज्यादा अंकों के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबा लीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे, ये आपके सामने कुछ आंकड़े दे रखे हैं।
यहाँ पर आप देखिए, पहला चैप्टर आपका वर्गमूल और करणी हम मानते हैं। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जैसे जितने बार पेपर पिछली परीक्षाओं में पूछे गए, जैसे 2013 बैच, 2014 बैच और 2015 बैच, 2017 बैच और 2018 बैच के जो चतुर्थ सेमेस्टर गणित का पेपर आया है, उनका अंक विभाजन आपके सामने। जो वर्गमूल और करणी से संबंधित प्रश्न है, देखिए 2013 में एक नंबर का पूछा गया और 2014 में दो नंबर का पूछा गया और 2015 में दो नंबर का पूछा गया, 2017 में चार नंबर का वर्गमूल और करणी पूछा गया और 2018 में एक नंबर का पूछा गया। तो यहाँ पर हम पिछले पूरे वर्षों के आंकड़े मिलाने का प्रयास करें तो हम कह सकते हैं कि ये 10 नंबर का क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं। ठीक है, अब अगर आगे देखें दूसरे चैप्टर घनमूल की तरफ अगर हम बात करें तो घनमूल में क्या है, 2013 बैच में दो नंबर का पूछा गया घनमूल से, 2014 में एक नंबर का पूछा गया, 2015 में एक नंबर का पूछा गया और 2017 में दो नंबर का पूछा गया और 2018 बैच के प्रश्न पत्र में घनमूल पूछा ही नहीं गया। कुल मिलाकर यहाँ पर कहते हैं कि कुल अंक कितने बन रहे हैं, पिछले पाँच प्रश्न पत्रों के आधार पर घनमूल से सिर्फ छह नंबर का पूछा गया। अब अगर हम बात करें संभावना की, संभावना में प्रायिकता, सिक्का, पासा, ये सब चीजें पूछी जाती हैं। तो 2013 बैच के प्रश्न पत्र में दो नंबर का पूछा गया, 14 बैच के प्रश्न पत्र में तीन नंबर का, 15 बैच के प्रश्न पत्र में तीन नंबर का और 17 बैच में पूछा नहीं गया और 2018 बैच के प्रश्न पत्र में एक नंबर का पूछा गया है संभावना से। तो अगर हम पिछले प्रश्न पत्रों के आधार पर आंकड़े निकालें तो यहां पर 9 नंबर का आंकड़ा निकल के आता है। आगे देखो मध्यिका और बहुलक, मध्यिका और बहुलक से कितने कितने नंबर का पूछा गया है। मध्यिका बहुलक से 13 बैच के प्रश्न पत्र में 3 नंबर का पूछा गया और 14 बैच के प्रश्न पत्र में 2 नंबर का पूछा गया, 15 बैच के प्रश्न पत्र में 2 नंबर का और 17 बैच के प्रश्न पत्र में 5 नंबर का मध्यिका और बहुलक से पूछा गया। यानी जो मध्यिका और बहुलक है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए हर बार 2 नंबर से नीचे तो कभी पूछा ही नहीं गया। और जो 2018 बैच का अभी 10 नवंबर 2020 को पेपर आया था उसमें मध्यिका बहुलक 3 नंबर का पूछा गया। कुल मिलाकर यहाँ पर आंकड़ा बनता है पिछले 5 वर्षों के प्रश्न पत्र का 15 नंबर के प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पर ये हम कह सकते हैं कि जो मध्यिका और बहुलक है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ अगर हम त्रिकोणमिति की बात करें यानी ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो 13 बैच में 3 नंबर का पूछा गया, 14 बैच के प्रश्न पत्र में 2 नंबर का पूछा गया, 15 बैच के प्रश्न पत्र में 2 नंबर का और 17 बैच के प्रश्न पत्र में 2 नंबर का, और जो अभी आपका 10 नवंबर को पेपर हुआ था उसमें 4 नंबर का पूछा गया। यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं कुल मिलाकर 13 नंबरों का प्रश्न पूछे गए हैं पिछले 5 वर्षों में। ठीक है, ये चीज देखिए, इन सभी के आंकड़े निकालने का मतलब ये है कि कौन सा ऐसा टॉपिक है जिससे सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हम उन्हीं सबसे ज्यादा प्रश्नों वाले टॉपिक को पकड़ लें तो एटलीस्ट हम इतना तो हो सकता है कि हम आने वाली परीक्षा में पास तो हो ही जाएंगे। क्लियर। बेलन और शंकु की अगर हम बात करें तो 13 बैच में 2 नंबर का, 14 बैच में 3 नंबर का, 15 बैच में 3 नंबर का और 17 बैच में 1 नंबर का, 18 बैच के पेपर में 3 नंबर का प्रश्न पूछा गया है। तो कुल मिलाकर टोटल बनते हैं 12 अंक पिछले 5 वर्षों में। वर्ग समीकरण की बात कहें तो 13 बैच में 1 नंबर का, 14 बैच में 2 नंबर का, 15 बैच में 2 नंबर का, 17 बैच में 4 नंबर का और 18 बैच में 1 नंबर का प्रश्न पूछा गया। कुल मिलाकर इसका आंकड़ा बनता है 10। युगपत समीकरण की बात करें तो 13 बैच में 4 नंबर का, 15 बैच में 3 नंबर का और, और 15 बैच में 2 नंबर का और आपका 17 बैच में 1 नंबर का, 18 बैच में 4 नंबर का, कुल मिलाकर इसका आंकड़ा बनता है 14। अब अगर हम बात करें क्षेत्रमिति की, क्षेत्रमिति इसमें वृत्त का क्षेत्रफल, समलंब का क्षेत्रफल, घन का क्षेत्रफल, घनाभ का क्षेत्रफल, यानी इसमें क्या है, इसमें क्षेत्रफल, परिधि, ये सब पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो 13 बैच का पेपर आया था उसमें 5 नंबर का पूछा गया, 14 बैच का जो पेपर आया उसमें भी 5 नंबर का पूछा गया, और जो 15 बैच का पेपर आया उसमें 3 नंबर का पूछा गया, 17 बैच का जो पेपर आया उसमें 4 नंबर का पूछा गया, और जो 18 बैच का पेपर यानी जो 10 नवंबर 2020 को पेपर हुआ उसमें 3 नंबर का इस टॉपिक से पूछा गया। यहाँ पर अगर बात करें कुल आंकड़ा कितना हुआ पिछले 5 वर्षों का, तो 20 नंबर के प्रश्न पिछले 5 वर्षों में पूछे गए हैं। अब अगर हम बात करें वृत्त और चतुर्भुज की, यानी वृत्त से संबंधित जो भी चीजें होती हैं, यानी उससे कोण निकालना या फिर उसकी परिधि पूछ लेना। चतुर्भुज में क्या था, जैसे चक्रीय चतुर्भुज हो गया या किसी चतुर्भुज के बारे में कुछ पूछ लिया, तो इससे संबंधित वृत्त और चतुर्भुज में शामिल करते। देखिए क्षेत्रफल अलग है कि वृत्त का क्षेत्रफल पूछा तो वो क्षेत्रमिति में आ गया, लेकिन अगर वृत्त की परिधि पूछ दे या वृत्त के अंदर कोई कोण पूछ दे कि अर्धवृत्त पर बना कोण, और इससे संबंधित जितने भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो सब वृत्त और चतुर्भुज में हम ले रहे हैं। तो यहाँ पर 13 बैच में 2 नंबर का पूछा गया, 14 बैच में 2 नंबर का, 15 बैच में 5 नंबर का और 17 बैच में 2 नंबर का, और 18 बैच यानी जो वर्ष 2020 में 10 नवंबर 2020 को प्रश्न पत्र आया था 18 बैच के लिए, उसमें 5 नंबर का पूछा गया। कुल मिलाकर यहाँ पर पिछले 5 वर्षों का आंकड़ा हुआ 16।
तो यहाँ पर अगर हम इन आंकड़ों के आधार पर बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ज्यादा अंक का प्रश्न किस टॉपिक से पूछा गया है। तो सबसे ज्यादा अंकों के प्रश्न किससे पूछे गए हैं? क्षेत्रमिति से पूछे गए। ये चीज आपको क्लियर हो गई। क्षेत्रमिति नंबर वन पर आता है, यानी सबसे ज्यादा अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है आपके डीएलएड 4th सेमेस्टर गणित में, तो वो है आपका क्षेत्रमिति। और अगर हम बात करें दूसरे नंबर पे कौन आता है, तो दूसरे नंबर पर आता है वृत्त और चतुर्भुज। नंबर वन पर है आपका क्षेत्रमिति और नंबर टू पर है वृत्त और चतुर्भुज। और अगर हम बात करें और कौन सा तीसरे नंबर पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मध्यिका और बहुलक। ठीक है, मध्यिका और बहुलक। और अगर हम इससे थोड़ा कम इंपॉर्टेंट की बात करें तो वो है आपका युगपत समीकरण। ठीक है, तो ये अगर चार टॉपिक आप पढ़ लो, वृत्त, चतुर्भुज, क्षेत्रमिति और युगपत समीकरण और आपका मध्यिका और बहुलक, ये चार टॉपिक ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा नंबर में पूछे जाते हैं। अगर हम इसका आंकड़ा बिठाएं तो देखिए पिछले प्रश्न पत्र के हिसाब से देखें तो मध्यिका बहुलक तीन नंबर का पूछा गया और युगपत समीकरण चार नंबर का, चार तीन हो गया सात और सात तीन हो गया दस और दस पांच हो गया पंद्रह। ये मान के चलिए सिर्फ ये चार टॉपिक ऐसे हैं जो आपको आसानी से पास करा देंगे। अगर आपने इन टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया तो कोई भी आपको पास होने से तो नहीं रोक सकता। देखो ये तो चीज क्लियर है। बाकी जोड़ घटाना, गुणा भाग, परिमेय संख्याओं का घटाना जोड़ना गुणा, ये सब तो आपको आता ही होगा। और अगर आपने ये चार टॉपिक अच्छे से क्लियर कर लिए तो ये मान के चलिए पंद्रह नंबर आपके हंड्रेड परसेंट आ ही जाने और पंद्रह प्लस ही आएंगे, क्योंकि इसमें ऐसे कोई कई टॉपिक ऐसे हैं जो बेहद आसान होते हैं, सभी लोग कर लेते हैं। तो इसको आप आसानी से समझ लीजिए। ये चार टॉपिक आपके सामने हैं, क्षेत्रमिति, वृत्त चतुर्भुज, युगपत समीकरण और आपका मध्यिका बहुलक। देखो मध्यिका बहुलक तो बहुत आसान चैप्टर है, ठीक है। वर्गमूल और घनमूल में भी आप अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आप आसानी से कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और संभावना, सिक्का और पासा, सिक्का पासा आपने देखा है कि जब एक सिक्का उछाला जाता है तो कितनी कंडीशन बनती है, दो कंडीशन बनती हैं। अगर दो सिक्के उछाल दिए जाएंगे तो चार कंडीशन बन जाएंगी। सिक्का भी आपको आसान लगता होगा। पासा भी ऐसे ही है कि एक पासा उछाला गया तो छह कंडीशन बन रही है और दो पासे उछालेंगे तो छत्तीस कंडीशन बन जाएंगी। अब वहां पर यह भी हो सकता है कि जब दो पासे फेंके गए तो ऊपरी फलक पर कौन-कौन से नंबर आ रहे हैं, तो बोल देंगे कि समान अंक आने की संभावना ज्ञात करो। तो इस तरह के जितने भी हैं, देखो सिक्का और पासा मैंने अच्छे से पढ़ा रखा है और मैराथन वाले वीडियो में भी मैंने सिक्का और पासा अच्छे से समझाया हुआ है, तो उसको आप जरूर देखिए। तो ये सिक्का पासा हो गया। अगर हम मिनिमम कहें कि सिक्का पासा से अगर दो नंबर का भी प्रश्न आ जाए, यहाँ तो पिछली बार एक नंबर का आया, लेकिन पिछले वर्षों में देखें दो नंबर, तीन नंबर, तीन नंबर ऐसे करके प्रश्न पूछे गए, तो हो सकता है इस बार भी दो नंबर का। तो अगर आप उसमें से एक नंबर भी ले आए तब भी बहुत है। मध्यिका और बहुलक अच्छे से समझ लीजिए, बहुलक बहुत आसान है, मध्यिका में बस थोड़ा ध्यान देना होता है कि पदों की संख्या देखनी है, ये सम है या विषम। अगर सम है तो सम वाला फॉर्मूला लगाओ, विषम है तो विषम वाला फॉर्मूला लगाओ। इस तरह करके आप मध्यिका भी आसानी से कर सकते हैं। देखिए कभी भी दो नंबर से कम नहीं पूछा गया। देखिए सत्रह बैच में तो पांच नंबर का पूछा गया, तो हो सकता है इस बार तीन या चार नंबर तो हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। आप चार में से चार लाइए, अच्छे से कीजिए उसको, ठीक है। अब आगे देख लो त्रिकोणमिति, अगर आपने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल याद करके रखी हुई है तो पिछले पेपर में तो चार नंबर का पूछा गया। त्रिकोणमिति मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप करना चाहें तो। वैसे केवल और केवल आपको वैल्यूज याद करनी है, ट्रिग्नोमेट्री टेबल याद करने का तरीका भी मैंने आपको बताया है। मात्र पांच सेकंड में आप पूरी ट्रिग्नोमेट्री टेबल बना सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे वीडियो में दे दूंगा कि ट्रिग्नोमेट्री टेबल कैसे याद करें ट्रिक के माध्यम से। वहां पर क्या होता है, sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये छह वैल्यूज होती हैं। इन छह वैल्यूज में केवल और केवल आपको केवल साइन की वैल्यू याद करनी है, बाकी पूरी टेबल उसी साइन की वैल्यू पर आधारित है। तो ये चीज आप क्लियर कर लेंगे, आपको वो वीडियो जरूर देखना चाहिए। देखो अगर पास होना है तो मेहनत करनी पड़ेगी हर हाल में, कोई भी परीक्षा हो, चाहे वो ग्रुप डी की परीक्षा हो और चाहे वो आईएएस की परीक्षा हो, देखो मेहनत हर परीक्षा में करनी पड़ती है। तो डीएलएड की परीक्षा है तो ये मत सोचो कि ये हल्की परीक्षा है ऐसे ही बस निकाल दूंगा ना, इसमें भी मेहनत करो, क्योंकि यही मेहनत आपके आने वाले यूपी टेट और शिक्षक भर्ती परीक्षा में भी काम आनी। तो इसीलिए मेहनत करने से कभी मत बचो। देखो आज की मेहनत जो है वो कल आपके भविष्य में काम आएगी। ये जो परीक्षा इसके लिए तो काम आनी ही आनी, जब आप शिक्षक बन जाओगे उसमें भी काम आएगी, क्योंकि अगर आप ये परीक्षा पास करके शिक्षक बन जाओ और आपको आता ही ना हो कुछ, तो वहां आपकी बेइज्जती होगी। इससे अच्छा है कि सब कुछ क्लियर करते हुए चलो। बेलन और शंकु को देखो तो बेलन और शंकु में तीन नंबर का पिछली बार पूछा गया, लेकिन इसमें मान के चलते हैं कि सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि सीधा फार्मूला बेस्ड होते हैं कि आपको बेलन का आयतन निकालना है, शंकु का आयतन निकालना है, बेलन का वक्र पृष्ठ निकालना है, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ निकालना है, शंकु की तिरछी ऊंचाई नहीं। देखो फार्मूले रट लो, इसके रटने से ये मतलब है कि आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतना ज्यादा आपके दिमाग में सेट हो जाएगा इसका फार्मूला। देखो जब मैं भी, मुझे भी पहले ये सब फार्मूले नहीं याद होते थे, लेकिन जितना ज्यादा मैंने प्रैक्टिस की उतनी जल्दी ये सब याद हो गए। तो प्रैक्टिस जरूरी है इन सभी फार्मूलों को याद करने के लिए।
वर्ग समीकरण वाले फार्मूले आपको मालूम होंगे कैसे करते हैं, x square minus sixty four बराबर जीरो। अब यहां पर ये वर्ग समीकरण का क्वेश्चन हो गया, सिक्सटी फोर को उधर भेज दो, प्लस का हो जाएगा सिक्सटी फोर, एक्स का स्क्वायर हटाओ, सिक्सटी फोर के ऊपर स्क्वायर रूट लग जाएगा, वो हो जाएगा एक्स की वैल्यू आठ आ गई। इस तरह के क्वेश्चन वर्ग समीकरण में पूछे जाते हैं। और अभाज्य गुणनखंड वाले भी वर्ग समीकरण में पूछे जाते हैं, जैसे x square plus x minus six, इस तरह के भी क्वेश्चन। अब यहां पर इसके अभाज्य गुणनखंड करो और जीरो, अ, एक्स की वैल्यू निकालो, इस तरह के क्वेश्चन इसमें आते हैं, आसानी से आप कर सकते हैं। देखो पहले तो अच्छे अच्छे एक नंबर, दो नंबर, दो नंबर, चार नंबर तक पूछे गए, लेकिन पिछले प्रश्न पत्र में एक नंबर का ही पूछा गया। अरे मिनिमम एक नंबर, दो नंबर का तो पूछा ही जाएगा, ठीक है। तो इसमें आप एक नंबर तो हासिल कर ही सकते हैं। युगपत समीकरण ये थोड़े लेंदी होते हैं क्वेश्चन, तो इनको अगर आपने समझ लिया तो ये मान के चलिए कि आपके दो से तीन नंबर कहीं गए ही नहीं। युगपत समीकरण आसानी से समझ लीजिए, वही क्वेश्चन होते हैं जैसे कोई भिन्न पूछ दी और उसमें बोल दे अंश में इतना जोड़ तो ये मान हो जाता है, हर में इतना जोड़ दो तो ये मान हो जाता है। या तो फिर इसमें आयु वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, पिता की आयु इतनी है, पुत्र की आयु इतनी है, दोनों की वर्तमान आयु बताओ, इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। या तो संख्या वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो युगपत समीकरण से संबंधित मैंने एक वीडियो पूरा बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख। देखो जितने ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे क्षेत्रमिति हो गया, वृत्त हो गया, युगपत समीकरण हो गया और त्रिकोणमिति हो गया, और ये आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है मध्यिका बहुलक, ये सब टॉपिक मैं आपको अभी आपकी परीक्षा से पहले एक बार अच्छे से समझा जरूर दूंगा, ठीक है। क्षेत्रमिति आपको समझा ही दिया, वृत्त चतुर्भुज आपको पता ही है कि वृत्त कैसा होता है, गोल होता है, उसका क्षेत्रफल, उसकी व्यास, उसकी त्रिज्या और उसकी परिधि। चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज के बारे में बात हो सकती है, समलंब चतुर्भुज के बारे में बात, चतुर्भुज के अंतःकोणों का योगफल 360 होता है, चार शीर्ष होते हैं, चार अंतःकोण होते हैं, चार भुजाएं होती हैं, ठीक है। मतलब वृत्त और चतुर्भुज से संबंधित सब कुछ पांच नंबर का पिछली बार पूछा गया, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि आपके जो ये चार टॉपिक हैं, ये चार टॉपिक आपके पास या फेल होने को डिपेंड हुए। अगर आपने ये चार टॉपिक अच्छे से पढ़ रखे हैं तो 100% आप पास हो जाएंगे, अन्यथा मैथ में पास होना मुश्किल है, क्योंकि ये चार टॉपिक बहुत ज़्यादा प्रतिनिधित्व करते हैं deled 4th सेमेस्टर गणित के सिलेबस में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर समझ में आ गई होंगी, और इनसे संबंधित जो जो वीडियो मैं पहले बना चुका हूं उन सभी का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां से जाकर उन वीडियोस को जरूर देखिए। और जो गणित का फुल कोर्स का एक वीडियो मैंने बनाया है, उसको भी आप जरूर देखिए, क्योंकि अगर आपने उसको नहीं देखा तो ये मान के चलिए, मान अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे तो अगर आप इस एक वीडियो को देख लेंगे तो एटलीस्ट आप पास तो हो ही जाएंगे। 25 में 25 की गारंटी तो नहीं लेता, लेकिन आप पास जरूर हो जाएंगे। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि पास होना, क्योंकि मोस्ट ऑफ स्टूडेंट तो मैथ में ही बैक लेके आते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये मोटो है कि आप किसी भी तरह से फेल ना हो, पास हो जाएं हर हाल में, क्योंकि अभी आप पास होंगे तभी तो आप आगे का सोच पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं इन सब बातों पे आप ध्यान देंगे। और दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और इसके बारे में आपकी क्या राय है हमें वो भी नीचे कमेंट में बताइए, और आपका इससे संबंधित कोई भी प्रश्न है वो भी आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।